ब्रेके वाल आपका स्वागत है सोलन की सबजी मंडी समूची हिमाचल में बहतरी इंड परदर्शन कर रही है सोलन की सबजी मंडी नमींतन तक्नीक का बहत फायदा उठा रही है जिसके चलते किशान और बागवन बहत खुश है सोलन की सबजी मंडी समूची हिमाचल में बहतरी इंड परदर्शन कर रही है सोलन की सबजी मंडी नमींतन तक्नीक का बहत फायदा उठा रही है जिसके चलते किशान और बागवन बहत खुश है यहां तक की जो डर किशानों को पैसा डूबने का होता था बेखत्रा बहत कम हो गया है क्योंकि अब जायदा तर लेन देन इनेम के मादिम से हो रहा है जिसके चलते किसानों का बुकतान कुछ ही गंटों में कर दिया जाता है यही बजा है कि किसानों का विश्वास सोलन की सबजी मंडी में लगतार बढ़ता जा रहा है परिणाम सब रूप एपी एमसी का कारोबार भी पिछले वरसों की तुलनवें जादा है अधिक जानकारी एपी एमसी सोलन के सचिप डॉक्टर आरके शर्मा ने बताया कि सोलन सब्जी मंडी का जो लक्से केंदर के सरकार ने ई-नेम में दिया था बे अक्तूबर मा में ही पूरा कर चुके हैं उन्होंने बताया कि उन्हें इ-नेम के माद्यम सी 20 करोड पेका किसानों को भुक्तार करने के लिए प्रदान मंतिरी नरेंदर मूदी की फ्लैक सी प्योचरा के तैट लक्षय मिला था लेकिन बे इस लक्षय को अक्तूबर मा में ही पूरा करते हुए किसानों के खाते में 22 करोड 41 लाग तक भुक्तार कर चुके हैं उन्होंने कहा कि गेवर सितंबर मा में ही उन्होंने 8 करोड 30 लाग की रिकॉर्ड पेमट किसानों को सीधा की थी उन्होंने बताया कि EPMC सोलन उत्तर परदिश और चंडिगर से भी इनेम के मरदिम से ब्यवार कर रही है वही अब देरादुन के क्रियताओं का भी पंजिकन जल्द ही EPMC सोलन करने जा रहा है रास्टे क्रिशी बजार इनेम माननियां परदानमंत्री स्री नरेंदर मोजदी जी की फ्लैक्सिप योजना के तहत हमने सरकार ने इस वर्स हमें 20 करोड EPMC का टार्गेट दिया था जो कि हमने अक्तुबर माह तक ही 20 करोड से उपर जा चुके हैं हम और कंप्लीट कर लिया है इस वक तक हमने कुल 22 करोड 41 लाग का EPMC किसानों के खाते में N EFT और RTGS के थरूक कर दी है और सितंबर माह की अगर बात करें तो लगभग 8 करोड 30 लाग रुपै का डिरेक्ट भुगतान किसानों को हुआ है जिससे किसानों को जो दिक्कत आ रही है कि पैसे नहीं मिलते हैं वो तुरंत उनके खाते में प्राप्त हो रहे हैं 24 गंटे के अंदर अगर कभी चुटी होती है वरकिंग डे नहीं है वैंक का तो 48 गंटे के अंदर धनन के खाते में सीधा जाता है और लगबग इंटर स्टेट हमने 2019-2020 में 6 लॉट्स किये हैं जो कि उत्तर प्रदेश के साथ और चंडिगर के साथ हमने किया और देहरादून के भी दो वायस को हमने हिमाचल परदेश की सब्जी मंडी सोलन में रिजिस्टर्ट किया है और आने वाले समय में अतिसिगर ही उनके साथ भी हम इंटर स्टेट ब्यापार इनायम के धुरू करेंगे